मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूं इस सुबह के समय के लिए। सर्वशक्तिमान परमेश्वर के चरणों में प्रभु के वचन के सामने आने का प्रभु ने जो मौका दिया। आइए आज सुबह के वचन मनन के लिए हम लोग नीतिवचन पंद्रहवां अध्याय उसका सोलहवां वचन पढ़ें। घबराहट के साथ बहुत रखे हुए धन से यहोवा के भय के साथ थोड़ा ही धन उत्तम है। परमेश्वर की आत्मा ने इन वचनों को उस व्यक्ति के द्वारा, उस व्यक्ति के हाथों से लिखवाया जो उस समय का सबसे धनवान था। राजा सुलेमान का धन और दौलत उन समयों में इतना अधिक था कि सुलेमान ने खुद, हम देखते हैं कैसे अपना धन व्यर्थ में अपनी पत्नियों के लिए और उनके देवताओं के लिए जगह बनाने में खर्च किए। और बाद में सच है उसने ये वचन लिखा है तो भी, उसके द्वारा परमेश्वर की आत्मा ने लिखवाया है तो भी, जरूर ये वचन को बहुत बार वो पढ़ा होगा, लेकिन हम जानते कैसे उसका जीवन का अंत बर्बादी में हुआ, यहां तक उसका देश इस्राएल भी बर्बाद हो गया। इधर जो हमने वचन पढ़ा, इस वचन को ध्यान दें। घबराहट के साथ बहुत रखे हुए धन से यहोवा के भय के साथ थोड़ा ही धन उत्तम है। थोड़ा सा धन परमेश्वर के भय के साथ रख जो है, है वो उत्तम है। आज बहुत से लोग एक आशीष में जीवन की कल्पना करते हैं, सुखी जीवन के सपने देखते हैं और वो प्रार्थना भी करते हैं कि कैसे ना कैसे उनके संघर्ष में प्रभु की आशीष हो ताकि वो सफल हो। वो परमेश्वर की आशीष को संसार के धन दौलत के साथ नाप कर देखते हैं। यही जो चीजें जो नाश होने वाली है। हमें धन चाहिए, तंदुरुस्ती भी चाहिए और हमारे संसार के जीवन के लिए कई वस्तुएं हमें चाहिए। लेकिन समस्या कब आती है? जब परमेश्वर ने जो हमें दिया उससे जब हम तृप्त नहीं होते, हम संतुष्ट नहीं। और फिर मन मनुष्य के अंदर की इच्छाएं कभी खत्म नहीं होती और वो अपना प्रदूषित ज्ञान उन बातों में लगाता है ताकि और भी चीज को पाए। और परमेश्वर को दुखी करने वाले हर टेढ़े मार्ग भी अपनाता है ताकि और धन दौलत इकट्ठा करें, लेकिन उसके जीवन में उसके कारण और संकट ही खड़े होते हैं।
और उसके जीवन में जो खुशी उसने अनुभव करना है वो खुशी भी उसके जीवन से चले जाती है। ध्यान रखें, उसका इस संसार का जीवन कुछ ही दिनों के लिए है। लेकिन मनुष्य इस बात को भूलकर यह संसार के सुख के पीछे वो भागने लगता और शैतान के परीक्षाओं में मोह के कारण जाकर फंसता है। और शैतान भी पूरा प्रयास करता है कि लोगों का ध्यान अनंत काल के जीवन से हटाकर इस संसार की बातों में लगाएं, क्योंकि मनुष्य का जीवन पानी के बुलबुले की तरह थोड़ी देर का है और अगर वो इस संसार में परमेश्वर की इच्छा के अनुसार नहीं चला तो शैतान जानता है जाने के बाद उसे सुधारने का मौका ही नहीं मिलेगा। जब एक व्यक्ति पाप की गुलामी में है तो उसे इस संसार की चीजें उसके मोहित आंखों के लिए बहुत आकर्षित लगती हैं। उसके पास जो कुछ है उससे वो कभी तृप्त नहीं होगा। वो अपने प्राण को तृप्त करने के लिए और भी बड़े बड़े स्वप्न देखेगा। हम जानते हैं ना कैसे आदम परमेश्वर की तरह बनने के उस स्वप्न में पाप की दलदल में गिर गया। परमेश्वर की आत्मा बताती है कि हमारे पास थोड़ा जो भी है वो परमेश्वर के भय के साथ हो तो काफी है। इसका मतलब परमेश्वर नहीं चाहता कि हम संसार के धन दौलत में डूब कर बर्बाद हो जाएं। प्रभु ने जो कुछ हमें दिया है, हमारी जीवन यात्रा के लिए जो भी दिया है, उसमें हम तृप्त हो जाएं और वो भी परमेश्वर के भय के साथ हम चलें, क्योंकि परमेश्वर का भय एक व्यक्ति को परमेश्वर को प्रसन्न करने वाले जीवन में जीने जीवन जीने के लिए मदद करेगा। परमेश्वर का भय एक व्यक्ति को पाप से दूर रखेगा, क्योंकि पाप अनंत काल का सजा उसके जीवन में लाता है। परमेश्वर का भय एक व्यक्ति को पवित्र जीवन बिताने में मदद करेगा। हम इंसान के इतिहास, मनुष्य के इतिहास को जब देखते हैं तो हम देखते हैं ना कैसे लालच ने, धन दौलत के लालच ने कितने लोगों के जीवनों को बर्बाद किया। मनुष्य हर टेढ़े मार्ग अपनाता है इन धन को इकट्ठा करने के लिए, और जब थोड़ा सा धन इकट्ठा होता है वो और उसकी पीढ़ियां अपने मोह को पूरा करने के लिए पापमय रास्ताओं को अपनाती हैं। जितना धन एक व्यक्ति इकट्ठा करता है उतना ही उसकी परेशानियां भी बढ़ती हैं, क्योंकि एक व्यक्ति कभी भी अपने प्राण के इस लालच को अपने बल से पूरा नहीं कर सकता। लेकिन एक व्यक्ति जो परमेश्वर का भय रखता है उसमें वो वो बलवंत होगा कि वो अपने शरीर की लालसाओं के ऊपर जयवंत हो। प्रभु चाहता है कि हम अनंत जीवन के विषय में जागरूक रहे, उसी के बारे में हम सोचें। प्रभु नहीं चाहता कि हम संसार की चीजों में फंस जाएं, क्योंकि ये चीजें हमारे अनंत काल की तैयारी में रुकावट बन जाएंगी। हमारा इस संसार का जीवन थोड़े दिनों का है। यही वचन को प्रभु यीशु मसीह के वचन के द्वारा इसकी पुष्टि को हम ध्यान से हम देख सकते हैं। मत्ती छह अध्याय के इकतीस से चौंतीसवें वचन को जब हम पढ़ते हैं, इसलिए तुम चिंता कर कर ये ना कहना कि हम क्या खाएंगे या क्या पिएंगे या क्या पहनेंगे, क्योंकि अन्य जातीय इन सब वस्तुओं की खोज में रहते हैं, पर तुम्हारा स्वर्गीय पिता जानता है कि तुम्हें इन सब वस्तुओं की आवश्यकता है। इसलिए पहले तुम परमेश्वर के राज्य और उसके धर्म की खोज करो, तो ये सब वस्तुएं भी तुम्हें मिल जाएंगी। अतः कल की चिंता ना करो, क्योंकि कल का दिन अपनी चिंता आप कर लेगा। आज के लिए आज ही का दुख बहुत है। सो एक परमेश्वर के संतान के नाते आइए हम ध्यान से पवित्र और परमेश्वर को प्रसन्नदायक एक जीवन बिताएं। हम परमेश्वर के वचन को स्मरण रखें और ये हमारे जीवन का सिद्धांत हो जाए कि जो थोड़ा सा है वो परमेश्वर के भय के साथ जो है वो काफी है। ये वचन हमारा न्याय ना करने पाए जब हम प्रभु के सिंहासन के सामने खड़े हों, लेकिन ये वचन हम एक एक को प्रभु के मार्ग में प्रसन्न दिल के साथ प्रभु ने हमें जो दिया उसमें तृप्त होकर चलने में मदद करें। आइए हम प्रभु के पीछे एक धन्यवाद के दिल के साथ चलने में प्रभु की आत्मा हमें मदद करें। आइए हम प्रभु को प्यार करें, अपने प्रभु से लिपटे रहें। हमारा प्रभु हमें अपने अनंत घर में ले जाने के लिए अति शीघ्र आ रहा है। आइए हम प्रार्थना करें। हमारे अनुग्रहकारी दयालु पिता, हम आपका धन्यवाद देते हैं आपके वचन के लिए। प्रभु, जब बहुत लोगों के पास कुछ भी नहीं, जब बहुत से लोगों के पास बहुत कुछ है, आपने हमें हमारी जरूरत के लिए सब कुछ दिया है। संतुष्ट रहने के लिए हमें मदद कर प्रभु। संसार के लोगों की तरह लालच के साथ और धन इकट्ठा करने की होड़ में भागते हुए अपने जीवन को बर्बाद करने का मौका ना हो। आपके भय में पवित्रता के साथ आपको प्रसन्न करने वाला जीवन बिताने के लिए हमें मदद करें। आपकी आशीष मांगते हैं प्रभु। आपने हम एक एक से बात कर रहे हैं, इसलिए धन्यवाद। सब महिमा आप ही को देते हैं, यीशु मसीह के मधुर नाम से हम मांगते हैं, आमीन। प्रभु आप सबको बहुत आयत में आशीष दे। हमारा प्रभु अति शीघ्र आ रहा है। मारानाथा।